हेलो दोस्तों, Book Summary Arvind में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे वर्ल्ड की बेस्ट सेलिंग बुक में से एक बुक वन परसेंट फार्मूला। अगले तीस दिनों को अपने जीवन के सर्वश्रेष्ठ दिन कैसे बनाएं, जिसको लिखा है tom connellan ने। शाम को कैन अपना कंप्यूटर बंद किया और संतुष्टि से कुर्सी पर टिक गया। यह एक और शानदार दिन था जिसमें उसने बेहतरीन काम किया था। उसकी नज़र उस अवार्ड की ओर गई जिसे उसने कुछ टाइम पहले ही फ्रेम कराकर दीवार पर बाकी अवार्ड के नज़दीक टांगा था। उसने याद किया कि हर अवार्ड मिलते समय उसे कितना अच्छा लगा था और उसके साथ मिलने वाले प्रमोशन तथा सम्मान भी। फिर भी फिर उसने अपनी डेस्क पर अपने परिवार के फ़ोटो देखे। कैन के मैरिड लाइफ बेहतरीन थी। एक बेहतरीन महिला के साथ वे एक दूसरे से प्रेम करते थे और मिलकर बहुत मज़े करते थे और जब ज़िंदगी में मुश्किलें आती तो एक दूसरे को सहारा देते। जहाँ तक बेटे और बेटी की बात थी, उन पर कैन को सबसे ज़्यादा गर्व था और उनके आसपास रहने से हमेशा खुशी मिलती थी। वह सौ परसेंट ईमानदारी से कह सकता था कि वह एक खुश इंसान था, कि वह संसार के शिखर पर था। लेकिन यह हमेशा ऐसा नहीं था। छः महीने पहले कैन बड़े बुरे हाल में था। पुराने दिनों की याद आते ही उसके चेहरे के मुस्कान मिट गई। वह और उसकी वाइफ ज़्यादातर समय एक दूसरे से झगड़ते रहते थे, एक दूसरे को एक दूसरे के दोष निकालते रहते थे। बच्चे भी बेअदब होते जा रहे थे और विद्रोही तेवर दिखा रहे थे। स्कूल में भी उनका प्रदर्शन अच्छा नहीं था। अपनी जॉब में कैन बहुत नाखुश था। उसे अपनी जॉब जोखिम में नज़र आती थी और हर दिन कम से कम दो सहकर्मियों से उसका झगड़ा हो जाता था। उसे जरा भी नहीं पता था कि वह इस बुरे हाल में कैसे पहुँचा। अपने फ्रेंड्स, फैमिली और सहकर्मियों को देखने पर उसे एहसास हुआ कि वह अकेले ही नहीं था। दरअसल बहुत से लोग उतने ही बुरे हाल में थे। उनमें से किसी को भी यह नहीं पता था कि वह वहाँ कैसे पहुँचे। कुछ को तो यह एहसास भी नहीं था कि वे वहाँ थे। कैन ने सोचा कि क्या जीवन का यही मतलब है, क्या ज़िंदगी ऐसी ही होती है? लेकिन दिल की गहराई में किसी कोने में अब भी आशा की चिंगारी थी। ज़्यादा हासिल करना ज़्यादा संभव बनना है। एक दिन कैन अपने बेटे जैक के फुटबॉल मैच को देखने गया। जैक की टीम उस टीम के खिलाफ खेल रही थी जिसने उन्हें पिछले साल हराया था। कैन ने नोटिस किया कि उसके बेटे की टीम ने बॉल पर अच्छी पकड़ बनाई हुई थी और पिछले साल के कंपेयर में अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे। उनकी टीम के कोच जिम भी पिछले साल के कंपेयर में कुछ अलग दिख रहे थे।
मैदान में खेलते लड़कों की तरह ही वे भी ज़्यादा प्रेरित, ज़्यादा एकाग्र नज़र आ रहे थे। उनके व्यक्तित्व में ऐसा कुछ था, उनके हाव भाव में एक ऐसा आत्मविश्वास नज़र आ रहा था जो पहले नहीं था। जबकि जैक की टीम में वही पुराने लड़के थे और कोच भी वही थे, और दूसरी टीम में भी वही पुराने लड़के थे और उनका कोच अब भी वही था। जब जैक की टीम जीत गई तब कैन उनके टीम के कोच जिम को बधाई देने के लिए गए। बातों ही बातों में कैन ने जिम से पूछ लिया कि आपकी टीम की जीत का क्या रहस्य है, आपकी टीम पहले से बेहतर कैसे हो गई और आप भी कुछ बदले बदले लग रहे हैं। जिम ने कहा, मेरा जीवन ठीक ठाक चल रहा था, बेहतरीन नहीं, भयंकर नहीं, बस ठीक ठाक। लेकिन मेरे अंदर यह कचोटने वाला भाव था कि मैं अपनी ज़िंदगी के साथ ज़्यादा कर सकता था। 2002 के विंटर ओलंपिक्स में पुरुषों की 5000 मीटर की रिले रेस चल रही थी। इसमें कनाडा ने 6 मिनट इक्यावन सेकंड में गोल्ड मेडल जीता, जबकि अमेरिका 7 मिनट 30 सेकंड के साथ फोर्थ आया, लगभग 29 परसेंट का फ़र्क। लेकिन क्या आप जानते हैं, सेकंड, थर्ड और फोर्थ आने वाली सभी टीमें रेस में किसी न किसी बिंदु पर गिरी थीं। गिरने के बावजूद गोल्ड मेडल और कोई मेडल नहीं के बीच का अंतर सिर्फ 29 परसेंट का था। कई बार तो अंतर 1 परसेंट से भी कम होता है। इससे मेरा यह मतलब है कि जब आप एवरेज निकालते हैं तो जीतने वाले और हारने वाले के बीच सिर्फ वन परसेंट का फ़र्क होता है। मैं जानता था कि मैं चाहे जो कर लूँ, हमारी टीम बाकी टीमों की तुलना में 100 परसेंट बेहतर कभी नहीं बन सकती। लेकिन वन परसेंट हम सभी सैकड़ों चीज़ों में वन परसेंट बेहतर तो बन ही सकते हैं। हर कोई महान नहीं बन सकता, लेकिन हर कोई इस समय जहाँ भी है उससे बेहतर ज़रूर बन सकता है। केन ने कहा, तो आप कह रहे हैं कि यह किसी भी कैरियर के लिए सच है? Retail, IT, finance, selling, gym, आपके जीवन के हर उस पहलू के लिए भी जिसे आप बेहतर बनाना चाहते हैं, यहाँ तक कि पारिवारिक जीवन को भी बेहतर बनाया जा सकता है। जब मेरा जीवन ठीक ठाक था तब मेरे मित्र ने मेरा परिचय लोगों के एक अविश्वसनीय समूह से कराया जिन्होंने एक्सीलेंस हासिल करने में अपनी लाइफ लगा दी। उनसे मिलकर मैं हैरान रह गया क्योंकि यह पता चला कि वे पहले से ही उस सिद्धांत के अनुसार जी रहे थे जिसे मैंने ओलंपिक रिजल्ट्स के शोध में खोजा था। अब इस समूह में हम छः लोग हैं। अगर आप अपनी लाइफ में चेंज चाहते हैं तो मैं अपने समूह के बाकी लोगों से आग्रह करूँगा कि वे आपको एक्सीलेंस हासिल करने के अपने रहस्य बताएँ। यह आसान नहीं होगा। आपको अपनी कुछ पुरानी हैबिट्स छोड़नी होंगी, काम करने के पुराने तरीके बदलने होंगे, और अपने तथा दूसरे के बारे में अपने कुछ विश्वास भी त्यागने होंगे। इसके अंत में आप रोमांच और उपलब्धि की संतुष्टि की अपेक्षा कर सकते हैं, लेकिन रास्ते में चुनौतियाँ आएंगी। केन बारी बारी से एक परसेंट समूह को बाकी पांच लोगों से मिलता है और एक्सीलेंस हासिल करने के रहस्य के नोट्स बना लेता है, जो नोट्स आपको कुछ पॉइंट्स के माध्यम से बताए जाएंगे। पॉइंट नंबर वन, प्रेरणा को बढ़ाने वाला विपरीत तरीका। मोटिवेशन बढ़ाने का सबसे अच्छे तरीका काम को बढ़ाना है। मैं किसी काम को जितना ज़्यादा करूँगा उसे करने के लिए उतना ही ज़्यादा मोटिवेट हो जाऊँगा। शुरू करने का तरीका काम करना है, भले ही यह कोई छोटा काम ही क्यों ना हो। मेरा लक्ष्य स्पष्ट होना चाहिए। मुझे ऐसा काम चुनना चाहिए जो मेरे लक्ष्य हासिल करने में मेरी मदद करे और फिर मुझे उनमें निपुण बनना चाहिए। आप किसी भी काम को जितना ज़्यादा करते हैं, आप उसे करने के लिए उतने ही ज़्यादा मोटिवेट होते हैं। इसलिए अगर आप ज़्यादा काम करेंगे तो आपको ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा। यह खुद को पोषण देने वाला सतत चक्र है। स्टेप नंबर टू, निजी सफलता की भौतिकी स्वयं को ज़्यादा शक्तिशाली कैसे बनाएं। काम करने से वह निष्क्रियता दूर होती है जो आपको उसी जगह रोके रखती है। गति आपको चलायमान रखती है, क्योंकि न्यूटन का नियम कारगर है। इसलिए एक बार जब आप खुद को गति में ले आते हैं तो आप गति में ही बने रहते हैं। सही लीवरेज आपके प्रयास की तुलना में ज़्यादा बड़े रिजल्ट देता है। अगर हम अपने काम करने के तरीके में एक छोटा चेंज कर लें तो लीवरेज की शक्ति के कारण हमें ज़्यादा बड़े आकार के रिजल्ट मिल सकते हैं। ट्वेंटी बाई एट्टी सिद्धांत के कारण आपको अपने कर्मों में छोटे चेंज की तलाश करनी चाहिए जो आपके रिजल्ट में बड़े चेंज उत्पन्न कर दे। इसे ट्वेंटी बाई एट्टी सिद्धांत कहने से हमारा ध्यान वहाँ केंद्रित होता है जहाँ इसे सचमुच केंद्रित होना चाहिए। हमें अपने कामों में उन छोटे चेंज पर ध्यान केंद्रित करने की ज़रूरत है जो हमारे रिजल्ट में बड़े चेंज उत्पन्न करें। गति लीवरेज व्यवहार और लहर प्रभाव संलग्नता की ओर ले जाते हैं। स्टेप नंबर थ्री, अभ्यास निपुण क्यों नहीं बनता और इस बारे में क्या करें। पॉइंट नंबर वन, सर्वश्रेष्ठ में सर्वश्रेष्ठ बनने के लिए दस हज़ार आवर के अच्छी तरह सोचे समझे अभ्यास की ज़रूरत होती है। थर्टी ईयर के एक्सपीरियंस वाले लोगों के पास दरअसल थर्टी ईयर का एक्सपीरियंस नहीं होता, उनके पास तो सिर्फ उनके पास तो वन ईयर का एक्सपीरियंस होता है जिसे थर्टीन टाइम्स दोहराया गया है। जो भी व्यक्ति अच्छी तरह सोचे समझे अभ्यास में समय बिताता है उसका प्रदर्शन बेहतर होता है। पॉइंट नंबर थ्री, दैनिक कर्मों को अच्छी तरह सोचे समझें अभ्यास में इस तरह बदलें या आंकलन करें कि आप किसी काम को कितनी अच्छी तरह करते हैं और अगली बार कैसे बेहतर बना सकते हैं। सर्जनात्मक फीडबैक लें, ऐसे लक्ष्य बनाएं जो चुनौतीपूर्ण हों और दूसरों की मदद से हासिल किए जा सकते हैं। पॉइंट नंबर फाइव, अपनी तुलना दूसरों की बजाय खुद से करें। पॉइंट नंबर सिक्स, आगे की योजना बनाएं और लक्ष्य तय करें, लेकिन वर्तमान अपना सर्वश्रेष्ठ रखें। स्टेप नंबर फोर, थर्टीन दिन का फॉर्मूला जो आपकी ज़िंदगी बदल देगा। पॉइंट नंबर वन, थर्टीन डेज तक हर दिन अपनी हैबिट का अभ्यास करें तो यह ऑटोमेटिक बन जाएगी। पॉइंट नंबर टू, यही दूसरी हैबिट के साथ भी करें, एक बार में एक। पॉइंट नंबर थ्री, जागरूक रहें कि विश्वास ही यह तय करते हैं कि आप घटनाओं की प्रक्रिया में कैसा महसूस और कार्य करते हैं। पॉइंट नंबर फोर, अपने लक्ष्य हासिल करने के लिए अपने नेगेटिव विश्वास को नए सिरे पर ढालें। पॉइंट नंबर फाइव, फिसलने को गिरने में न बदलने दें। स्टेप नंबर फाइव, किस तरह कुछ न करने से आपको ज़्यादा करने में मदद मिलती है। पॉइंट नंबर वन, कंसंट्रेटेड प्रयास और काम पर लगाया हुआ स्वस्थ लाभ की अवधियों के साथ दैनिक टाइम टेबल बनाएं। पॉइंट नंबर टू, कंसंट्रेशन से एक बार में नब्बे मिनट से ज़्यादा काम न करें और ऐसे दो सेशन के बीच में रेस्ट इंटरवल रखें। पॉइंट नंबर थ्री, हर वीक रेस्ट के कम से कम तीन इंटरवल में बीस मिनट तक वर्कआउट करें। पॉइंट नंबर फोर, दिन में दस से तीस मिनट तक झपकी लें। पॉइंट नंबर फाइव, रात को कम से कम आठ आवर की नींद लें। Point number six, regular vacation मनाएं। एक समूह के सदस्यों से सीखने के स्तर पूरे हो चुके थे, लेकिन कैन को यह जानकर खुशी हुई कि यात्रा का अंत यही नहीं हुआ। एक परसेंट फॉर्मूला के सिद्धांत ने कैन की ज़िंदगी के हर पहलू में जड़ें जमा ली थी। उसकी समझ हर दिन बढ़ी जा रही थी और कैन सिक्स मंथ के बाद वैसा हो गया। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि आपको 1% solution बुक की समरी से बहुत कुछ सीखने के लिए मिला होगा। अगर आपने इस बुक से बहुत कुछ सीखा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि हम इस चैनल पर लगातार ऐसी ही नॉलेजेबल Book summary लाते रहते हैं। Thanks for watching.